हेलो दोस्तों, Investing with Prem चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के दिन हम एक ऐसे सेक्टर के बारे में बात करने वाले हैं जिसका कि जो है आने वाले फ्यूचर में जो है हमेशा से जो है इसकी डिमांड रहने वाली है और ये और जो है लाइफ टाइम रहेगी, क्योंकि ये जो सेक्टर है ऐसा सेक्टर है जो हर एक सेक्टर से कनेक्टेड है। जैसे कि अभी तक जो बात चल रही थी, जैसे हर कोई जो है वो सोलर एनर्जी के बारे में बात कर रहा है कि सोलर के सेक्टर में इन्वेस्ट करें, ठीक है। कोई कहता है कि अपना जो रेलवे के सेक्टर में जो है इन्वेस्ट करें, जो रेलवे के स्टॉक्स हैं, क्योंकि इनमें जो है बहुत ज़्यादा स्कोप है, वाकई में है इनमें भी। और कोई कहता है कि जैसे हमारा जो ईवी है इनमें बहुत स्कोप है, तो वो उसमें है, वाकई में है, इन सब के बारे में बात करते हैं। लेकिन जो है इस सेक्टर के बारे में जो है बात करते हैं बहुत कम कर रहे हैं, जिसके बारे में मैं आज बताने वाला हूँ। और ये जो सेक्टर है इन तीनों से रिलेटेड है, ठीक है ना, यानी कि इसकी जो डिमांड है इन तीनों सेक्टर से रिलेटेड है कि अगर इन तीनों सेक्टर में अगर आप अलग-अलग इन्वेस्ट करेंगे, उससे अच्छा अगर आप इसमें भी इन्वेस्ट करेंगे तो इसका जो है काम जो है ये इन तीनों सेक्टर में यूज़ किया जाता है। ये लगा लीजिए इसके जो प्रोडक्ट हैं वो तीनों सेक्टर में यूज़, यूज़ किए जाते हैं। तो अगर आपने इसमें इन्वेस्ट कर लिया तो ये लगा लीजिए आप ऑल टाइम यानी कि लाइफ टाइम तक इसमें अगर आप इन्वेस्टेड रहते हैं तो आपका जो पैसा है जो कई गुना तक जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। हम बात करने वाले हैं यहाँ पे जो है बैटरी सेगमेंट की, यानी कि जो हमारी जो बैटरीज है जिसमें हमारी जो पावर यानी इलेक्ट्रिसिटी जो है वो स-, जो हमारी स्टोरेज रहती है, तो इसका यूज़ जो हमारा सोलर पावर में भी हो रहा है, हमारे रेलवेज़ में भी हो रहा है और उसके साथ साथ हमारा जो है ईवी में भी हो रहा है। क्योंकि अगर ये तीनों सेक्टर में अगर ये कुछ भी काम होगा इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड तो इसकी ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी। तो अगर आप इनमें इन्वेस्टेड रहते हैं तो आप ये लगा लीजिए आप बहुत ही अच्छी जो वेल्थ जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। और इसकी जो है दो बहुत बड़ी कंपनियाँ हैं जिसे आप जानते भी हैं, जैसे कि एक हमारी अमर राजा बैटरीज हो गई, दूसरी हमारी एक्साइड इंडस्ट्रीज़ हो गई, ठीक है। ये तो है ही हैं, ये तो मेन प्लेयर हैं ही हैं, लेकिन इसके अलावा जो और कंपनी है मैं वो आपके साथ आज डिस्कस करने वाला हूँ जिसका जो है डिमांड आने वाले टाइम बहुत ज़्यादा होने वाली है और ये कंपनियां जो है फंडामेंटली जो है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो ये कंपनियों को आप ज़रूर देखिएगा और वीडियो को जो है शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपसे कोई भी पॉइंट जो है मिस ना होने पाए। तो चलिए फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की जो हमारी पहली कंपनी है, इस कंपनी का प्राइस देख सकते हैं। ये कंपनी जो है पाँच सौ अट्ठानवे रुपये का इसका अभी का प्राइस चल रहा है इस टाइम पे। और इस कंपनी का एक दिन का रिटर्न आप देख सकते हैं मात्र जो है पॉइंट नाइन्टी वन परसेंट का इसने एक दिन में रिटर्न दिया। एक महीने का रिटर्न इसका जो है निगेटिव का रहा है जो कि पॉइंट फिफ्टी एट परसेंट का है, जबकि एक साल का रिटर्न आप इसका देख सकते हैं जो कि सेवेंटी फोर परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न दिए एक साल में। लेकिन पाँच साल का रिटर्न आप देख सकते हैं इसका जो कितना एक हज़ार परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न, यानी कि पाँच साल पहले अगर किसी ने इसमें एक लाख लगाया होता तो उसका वो एक लाख आज जो है ग्यारह लाख से ज़्यादा हो चुका होता, ठीक है। इतने अच्छे इसने रिटर्न बना के दिए हैं। और वहीं इसका जो ऑल टाइम का रिटर्न आप देख सकते हैं जो कि कितना पाँच हज़ार एक सौ अट्ठाईस परसेंट का जो है इसने पॉजिटिव का रिटर्न इसने बना के दिए है अपने इन्वेस्टर को। और इस कंपनी का जो है बिजनेस भी आप देख सकते हैं, ये कंपनी क्या करती है, ये मैन्युफैक्चर करती है हाईटेक बैटरीज जो कि हमारे यूज़ की जाती है हमारे आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में। और उसके साथ साथ जो हमारे लॉन्च व्हीकल्स होते हैं और उसके साथ साथ जो हमारे जो कमर्शियल बैटरीज का जो यूज़ होता है हमारा ऑटो और स्टैंड बाई जो B R L L A जो एप्लीकेशंस है इसमें भी इसका जो है यूज़ किया जाता है।
और इस कंपनी की जो है ग्रोथ भी आप देख सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसकी कंपाउंडर सेल्स ग्रोथ जो है दस साल में तीन परसेंट से बढ़ रही थी, जबकि इसकी प्रॉफिट ग्रोथ आप देख सकते हैं जो कि पचास परसेंट से इसकी ग्रो कर रही थी दस साल की। पाँच साल की इसकी जो सेल्स ग्रोथ है नौ परसेंट से ग्रो कर रही थी, उसके साथ साथ जो है उसकी प्रॉफिट ग्रोथ जो है फोर्टी सिक्स परसेंट से ग्रो कर रही थी। और तीन साल की जो सेल्स ग्रोथ है वो पंद्रह परसेंट से ग्रो कर रही थी और उसकी जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो फिफ्टी एट परसेंट से ग्रो कर रही थी। लेकिन इस साल जो टी टी एम की जो सेल्स ग्रोथ है वो थोड़ी कम रही है, जो कि दो परसेंट से ग्रो कर रही है, जबकि प्रॉफिट ग्रोथ है वो छः परसेंट से ग्रो कर रही है। लेकिन इसका जो स्टॉक प्राइस सी ए जी आर है एक साल का वो सेवेंटी फोर परसेंट से जो है ग्रो कर रहा है। तो अभी के टाइम इसका जो है ये ग्रोथ जो है काफ़ी अच्छी बनी हुई है। और इस कंपनी की जो है सेल्स भी आप देख सकते हैं, जिसमें इसकी सेल्स है जो तैंतीस करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम जो है नवासी करोड़ तक ये पहुंच चुकी है। और इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ये भी काफ़ी अच्छा बढ़ चुका है, जो कि पहले माइनस में छः करोड़ हुआ करता था और अभी के टाइम जो है ये सत्ताईस करोड़ तक ये पहुँच चुका है। और इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो भी काफ़ी बेहतर है, जो कि आप देख सकते हैं निगेटिव में पहले हुआ करता था जो कि सात करोड़ का, और आज के टाइम जो ये उन्नीस करोड़ का ये उसको प्रॉफिट होने लग गया है। इस कंपनी के जो फंडामेंटल भी देख सकते हैं, ये एक जो ये माइक्रो कैप की कंपनी है, अभी भी इतना ज़्यादा इसका जो प्रोडक्ट है इतना ज़्यादा यूज़ होने के बाद भी ये माइक्रो कैप की कंपनी है, जिसका जो मार्केट कैप है मात्र पाँच सौ सैंतीस करोड़ का है। इसका प्राइस जो है वो पाँच सौ निन्यानवे रुपये है और इसका जो हाई है वो सात सौ पचास रुपये गया है, जबकि लो दो सौ बयानवे रुपये तक गया हुआ है। और स्टॉक का जो पी है वो आप देख सकते हैं जो कि सत्ताईस पॉइंट छः है, जबकि इंडस्ट्री पी आप देखिएगा जो कि कितना चल रहा है, यहाँ पर नोट कर सकते हैं आप फोर्टी फोर चल रहा है, ठीक है। यानी अभी भी अपने इंडस्ट्री पी से बहुत ही ज़्यादा सस्ते वैल्यूएशन पे ये अवेलेबल है इस टाइम पे, ठीक है। इसकी जो बुक वैल्यू है वो देख सकते हैं जो कि 89.4 है और ये कंपनी जो डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है, इसकी जो डिविडेंड यील्ड है वो 0.58% की है। और इसके जो आर ओ सी ई है वो आप देख सकते हैं जो कि 37.3 है, जबकि आर ओ ई जो 33.9 है। ये दोनों ही जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे लेवल पे बने हुए हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं ये, ठीक है। इसकी फेस वैल्यू जो है वो दो है, यानी एक बार जो ये और स्प्लिट दे सकती है। और इस कंपनी के जो प्रमोटर उन्होंने अपने कोई भी शेयर जो प्लेस नहीं रखे हैं, ये बहुत ही अच्छा होता है किसी भी कंपनी के लिए। इसका करंट रेशियो 2.62 है, ये वन के ऊपर होना चाहिए, जो कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा बना हुआ है। और ये पैग रेशियो बाजी काफ़ी सस्ता है, जो कि 0.60 है, ये हमेशा जो है 1.5 के नीचे रहना चाहिए, जो कि यहाँ पे है। और इसके पास फ्री कैश फ्लो भी है जो कि छः करोड़ साढ़े छः करोड़ के हैं। इसके थ्रू ये कैपेक्स वगैरह और कर सकती है। करंट रेशियो भी इसका काफ़ी अच्छा है, एक के ऊपर ही रहना चाहिए, जो कि यहाँ पे है। और इसके पास जो रिजर्व्स है वो 78 करोड़ के रिजर्व्स है, जबकि इसके पास जो डेप्ट है वो 13 करोड़ का इसके पास डेप्ट है। और इसकी जो डेप्ट टू इक्विटी है वो देख सकते हैं 0.17 है, ये हमेशा एक के नीचे रहनी चाहिए, जो कि यहाँ पे बहुत अच्छी है। ये चीज़ ये शो करता है कि इस कंपनी में जो कर्ज को लेकर के कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें प्रमोटर होल्डिंग जो है वो 40.9% इसमें बनी हुई है। तो इसके फंडामेंटल जो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं ये। और इस कंपनी की जो है बैलेंस शीट भी आप देख सकते हैं, जिसमें आप ये देखिएगा इसके जो रिजर्व्स है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। जहाँ इसके जो रिजर्व्स है 2016 में ज़ीरो थे, वहाँ से आज के टाइम पे बढ़ते बढ़ते 78 करोड़ तक ये पहुँच चुके हैं। और वहीं इसकी जो बोरोइंग है इन्होंने काफ़ी हद तक जो रिड्यूस की है, जो कि आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं पैंतीस से पच्चीस फिर इक्कीस, और अभी के टाइम जो है मात्र चौदह करोड़ की इनके पास बोरोइंग रह गई है। तो यानी इनकी बैलेंस शीट जो काफ़ी हेल्थी है। और इस कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें प्रमोटर के पास जो स्टेक है वो 40.88% इसमें बना हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा है। और इसमें जो डीआईएस का भी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है, जिसमें 6% का जो जो स्टेक है वो डी के पास है, लेकिन बाकी का बचा हुआ जो स्टेक है फिफ्टी थ्री पॉइंट ट्वेल्व वो जो है पब्लिक के पास है। तो इस कंपनी प्रमोटर भी ठीक है, फोर्टी परसेंट अगर स्टेक इसमें पब्लिक उसके प्रमोटर का है तो काफ़ी अच्छा है, ठीक है। फोर्टी से जो नीचे चले जाते हैं तो ज़्यादा दिक्कत रहती है, लेकिन इसमें ठीक अच्छा बना हुआ है। तो इस कंपनी के जो फंडामेंटल वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, अच्छी वैल्यूएशन पे ये अवेलेबल है, कर्ज भी इस कंपनी में बहुत कम है। तो ये कंपनी जो इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। इस कंपनी का नाम है high energy batteries India limited, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी है और आने वाले टाइम में इसके प्रोडक्ट की डिमांड जो और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि डिफेंस सेक्टर पे गवर्नमेंट जो बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है और इसमें जो ज़्यादा से ज़्यादा जो है इलेक्ट्रॉनिक जो हमारा यूज़ किया जा रहा है उसमें बैटरीज का जो हमारा यूज़ बहुत ज़्यादा होने वाला है, तो इसकी डिमांड आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इस जो स्टॉक को है अपने जो वॉच में ऐड करके चल सकते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। आज की हमारी जो दूसरी कंपनी है, इस कंपनी का भी आप देख सकते हैं, इसका प्राइस भी जो है पाँच सौ अड़तीस रुपये इस टाइम पे चल रहा है और एक दिन के इसके रिटर्न जो है लगभग साढ़े तीन परसेंट के नेगेटिव के रिटर्न इसने बना के दिए हैं। वहीं एक महीने का इसका रिटर्न आप देख सकते हैं जो कि सोलह परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न है। एक साल का आप इसका रिटर्न दे सकते हैं चार सौ उनतीस परसेंट के इसके जो है पॉजिटिव का रिटर्न है, यानी एक साल में इसने जो लोगों का पैसा जो पाँच गुने से ज़्यादा कर दिया है इसने, यानी एक लाख किसी ने इन्वेस्ट किया होता तो उसका वो एक लाख आज जो है पाँच लाख से ज़्यादा बन चुका होता। और वहीं इसका जो पाँच साल का रिटर्न आप देख सकते हैं जो कि कितना बाईस सौ परसेंट का रिटर्न है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिटर्न दिया है इसने जो है पाँच साल में, यानी हर साल लगभग चार चार गुना तक पैसा इसने कर दिया है इन्वेस्टर का। यानी कि अगर पाँच साल पहले किसी ने एक लाख लगाया होता तो उसका वो एक लाख आज जो है ट्वेंटी थ्री लाख में कन्वर्ट हो चुका होता, इतने अच्छे इसने रिटर्न बना के दिए। और उसका ऑल टाइम रिटर्न जो है वो उन्नीस सौ परसेंट के रिटर्न है। और इस कंपनी का जो है बिजनेस भी आप देख सकते हैं, ये कंपनी जो है 1983 में जो है इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये क्या करती है, मैन्युफैक्चर करती है और सर्विस प्रोवाइड करती है डिफरेंट टाइप्स की बैटरीज की, ठीक है, ई मोबिलिटीज़ की और अदर प्रोडक्ट की। जिसमें क्या है, इनका जो बिजनेस है उसमें जो अलग अलग सेक्टर्स में डिवाइडेड है, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स में आता है, जिसमें क्या करता है इन्होंने जो है हमारा जो इंडियन रेलवे के लिए इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए इन्होंने क्या किया, एक टी सी ए एस जो है एक प्रोजेक्ट जो है तैयार किया, जिसे जिसे क्या कहते हैं कि ट्रेन कोलाइजन अवॉइडेंस सिस्टम है। इसमें क्या है कि जो दो ट्रेनें आपस में कभी आपने देखा होगा जो एक्सीडेंट होता है आपस में टकरा जाती हैं, तो उसके लिए इन्होंने एक सिस्टम तैयार किया जिससे क्या किया उस चीज़ को जो है होने से बचाया जा सके। इसको जो है इंडिया ने जो एक नाम दिया जो कि कवच के नाम से फेमस है, ठीक है, इस नाम से इन्होंने बनाया हुआ है। तो ये जो है इसी कंपनी ने जो बना के दिया है। और भी इस कंपनी ने बहुत सी चीज़ें बनाई हैं और इनका जो है बैटरीज़ का जो यूज़ है वो हमारे डिफेंस सेक्टर में भी बहुत ज़्यादा होता है। इनके द्वारा जो बनाई गई बैटरीज है, जैसे जो ये मैन्युफैक्चर करती है बैटरी, उनका यूज़ जो है फाइटर एयरक्राफ्ट में हो गया, अनमैंड जो एरियल व्हीकल्स हो गया उसमें यूज़ किया जाता है। इनका जो सबमरीन प्रोपल्सन सिस्टम है उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। टॉर्पीडोज में इनकी बैटरीज यूज़ होती है, बैटल टैंक्स हो गई, मिसाइल्स हो गई, आर्टिलरी फ्यूजेस हो गई और सप्लाईज हो गई, इन सब में जो है इनकी बैटरीज जो है बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है, ठीक है। इसके साथ साथ ये क्या करती है और जो अदर बैटरीज में आ जाता है उसमें भी इनका देख सकते हैं ये क्या करती है, इंडस्ट्रियल बैटरीज जो जो है वो प्रोवाइड कराती है, जो कि हमारे टेलीकॉम सेक्टर में यूज़ की जाती है, यूपीएस में यूज़ की जाती है, ठीक है, और रेलवे में, सोलर में, ऑयल एंड गैस में एंड पावर सेक्टर में जो है ये यूज़ की जाती है। और ये जो है हमारे लेड एसिड बैटरीज भी जो है ये मैन्युफैक्चर करती है, जो कि इंडियन आर्मी के द्वारा इनको इसके लिए जो एक ऑर्डर भी मिला था, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2022 में मिला हुआ, जो कि दो bolt V R L A batteries का मिला था इनके जो है डेटा सेंटर एप्लीकेशंस के लिए। और कंपनी जो है एक्सपोर्ट्स भी कर रही है इन चीज़ों का, हमारे बैटरीज़ का, जो कि आप देख सकते हैं जो अफ्रीका वगैरह में एक्सपोर्ट्स कर रही है, जिसमें बारह बोल्ट की यूपीएस बैटरीज जो है ये एक्सपोर्ट्स कर रही है, ये इनको वहाँ से मिला हुआ है। और ऐसे कई और प्रोजेक्ट हैं जो इनको मिले हुए हैं। और इस कंपनी को जो है एक और ऑर्डर मिला हुआ है, जिसमें क्या है कि 312 जो कम्युनिटीज़ के इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए इनको जो है ऑर्डर मिला हुआ, जिसमें ये ट्यूबलर जो जेल बैटरीज है उसका यूज़ करेगी और ये इनको जो है गवर्नमेंट इनिशिएटिव के अंडर में जो है इनको ये जो है ऑर्डर मिला हुआ है। और इस कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वो भी आप देख सकते हैं, इसके जो है ये ऑन करती है और ऑपरेट करती है पांच मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जो कि हमारे तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में है। और इसका जो है रेवेन्यू ब्रेकअप भी आप देख सकते हैं, जो कि इसका जो सेल ऑफ प्रोडक्ट्स से जो है इसको जो है 92% जनरेट होता है, सेल ऑफ सर्विस से 6% और अदर से जो इसको 2% का जनरेट होता है। और इसका जो है एक्सपोर्ट्स भी देख सकते हैं इस कंपनी का। ये कंपनी जो है जो एक्सपोर्ट्स करती है अमेरिका, यूरोप और जो मिडिल ईस्ट के थ्रू जो करती है अपनी सब्सिडरी के थ्रू। और फाइनेंशियल ईयर 2022 में जो एक्सपोर्ट्स अकाउंट था इसका जो 18% जो है इसको जो है जनरेट हुआ था रेवेन्यू वहाँ से। और इस कंपनी का जो है एक, एक कैपेक्स का प्लान भी है, जिसमें आप देख सकते हैं ये सेटअप करने वाली एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो कि महबूब नगर हैदराबाद में करने वाली है, जिसमें ये लिथियम आयन सेल्स और इलेक्ट्रिक ड्राइव ट्रेन्स का जो है ये मैन्युफैक्चरिंग करने वाली है। जो कैपेक्स करी इसकी जो टोटल कॉस्ट जो है वो एक सौ दस करोड़ की है और ये जो है दो फेज़ में जो इसको कंप्लीट करेगी। तो ऐसी कंपनी के पास जो बहुत से ज़्यादा कैपेक्स के प्लान है और कंपनी नए नए जो है बैटरीज़ के जो नए नए फीचर्स जो है वो जनरेट करती जा रही है, नई नई टाइप की बैटरीज जो बनाती जा रही है। तो ये कंपनी के जो बिजनेस है बहुत ही ज़्यादा शानदार है और इसकी जो पूरी डिटेल है वो इसमें मैं पूरा बता भी नहीं पाऊँगा, वीडियो जो है ये बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और इस कंपनी की जो ग्रोथ भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें इसकी compounder sales growth and profit growth आप नोट कीजिएगा, जो कि 10 साल की माइनस के 2% से पहले ग्रो हुआ करती थी, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो 17% से ग्रो हो रही थी, जबकि सेल्स ग्रोथ 5 साल की माइनस का 3% से ग्रो हो रही थी। वहीं इसकी जो प्रॉफिट ग्रोथ है 5 साल की वो 21% से ग्रो कर रही थी, लेकिन 3 साल की जो सेल्स ग्रोथ है वो 8% से ग्रो कर रही है, जबकि प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो 62% से ग्रो कर रही है। लेकिन टीटीएम की आप देख सकते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी इसकी सेल्स ग्रोथ, जो कि 51% से ग्रो कर रही है, और उसके साथ जो इसका प्रॉफिट ग्रोथ है वो जो है 146% से जो है ये ग्रो कर रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो रहा है। और वहीं इसका जो स्टॉक प्राइस ये जा रहा है वो 436% के साथ जो है ये ग्रो कर रहा है। और इस कंपनी की जो सेल्स भी आप देख सकते हैं, जो कि आप नोट कीजिएगा, जहां इसकी सेल जो है तेरह सौ उनचास करोड़ की हुआ करती थी, वहीं आज के टाइम पे इसकी जो सेल्स है वो 2000 करोड़ तक ये पहुंच चुकी है। और इसके साथ साथ जो इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे आप नोट कीजिएगा, जो कि 134 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम में जो तीन सौ सैंतीस करोड़ तक ये पहुंच चुका है। और इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी आप नोट कर सकते हैं, वो आप देख सकते हैं 14 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम पे दो करोड़ तक ये पहुँच चुका है। और इस कंपनी का फंडामेंटल भी नोट कर सकते हैं, जिसमें इसका जो मार्केट कैप है चौदह हज़ार नौ सौ तेईस करोड़ का हो गया, यानी लगभग पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार करोड़ का आप मान सकते हैं, ठीक है। यानी कि ये जो स्मॉल कैप की कंपनी बन चुकी है, इसका जो करंट प्राइस है पाँच सौ अड़तीस रुपये चल रहा है, जबकि इसका हाई जो छः सौ बारह गया था, लो इसका जो है छियासी रुपये का जो था इसका लो था। और इसका जो स्टॉक का जो पी है वो आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे आप नोट कीजिएगा, जो कि सिक्सटी थ्री है इस टाइम पे। और इसका जो इंडस्ट्री पी है वो इस टाइम पे आप देख सकते हैं जो कि कितना थर्टी वन चल रहा है, ठीक है। तो अभी के टाइम पे जो अपने इंडस्ट्री पी से ये थोड़ा महंगे वैल्यूएशन पे इस टाइम पे जा चुका है, थोड़ा महंगा हो चुका है इस टाइम पे, ठीक है। तो इस टाइम पे जो इन्वेस्ट करना थोड़ा ठीक नहीं रहेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म का अगर किसी का पर्पस है तो वो जो है इसमें इन्वेस्ट कर सकता है बिना डरे। अगर स्टॉक नीचे आता है तो उस टाइम पे और उसको खरीदे और अपना जो एवरेज कर सकते हैं। लेकिन ये स्टॉक जो है लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है। बुक वैल्यू जो है इसकी है थर्टी एट पॉइंट टू है और ये कंपनी जो है डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है। इसकी जो डिविडेंड यील्ड है zero point zero eight percent है और इसके जो आर ओ सी ई है वो भी आप नोट कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे थर्टीन पॉइंट सेवन है, जबकि आर ओ ई जो है वो टेन पॉइंट सेवन है। तो ये भी जो है अभी ठीक ठाक लेवल पर बने हुए हैं। इसकी फेस वैल्यू जो एक है, यानी ऑलरेडी स्प्लिट दे चुके हैं, आने वाले टाइम में कोई भी स्प्लिट नहीं देगी। और इसमें जो प्रमोटर हैं इन्हें ये अपना कोई भी शेयर जो है वो प्लेस नहीं रखे हुए हैं। इसका करंट रेशियो 2.41 है, जो कि बहुत अच्छा है, ये हमेशा एक के ऊपर रहना चाहिए। पैक रेशियो वाइज भी ये थोड़ी महंगी जा चुकी है, ये 1.5 के नीचे होनी चाहिए, जबकि ये यहाँ पर 2.94 तक जा चुकी है। तो ये पैक रेशियो वाइज भी इस टाइम पे महंगी है। और इसके पास जो फ्री कैश फ्लो भी अच्छा खासा है, जो कि यहाँ पे अड़सठ करोड़ का इसके पास है। इसके थ्रू ये कैपेक्स का और भी प्लान कर सकती है। क्विक रेशियो इसका ठीक है, एक के ऊपर होना चाहिए। और इसके जो रिजर्व्स है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, जो कि एक हज़ार करोड़ के इसके पास रिजर्व्स हैं, जबकि इसके पास जो डेप्ट है वो एक सौ सात करोड़ का कर्जा है इसके पास मात्र। इसकी जो डेप्ट इक्विटी है वो जीरो पॉइंट टेन है, ये हमेशा एक के नीचे रहनी चाहिए, जो कि बहुत अच्छा है। और ये शो करता है कि इस पर कर्ज को लेकर के इस कंपनी में कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें जो प्रमोटर होल्डिंग है वो 59.1% है, जो कि बहुत ही अच्छा है। और इसकी जो बैलेंस शीट भी आप देख सकते हैं, जिसमें आप नोट कीजिएगा इसकी जो रिजर्व्स है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। जहाँ इसके पास जो पाँच सौ चौरासी करोड़ के रिजर्व्स हुआ करते थे, वहीं आज के टाइम पे जो है एक हज़ार बत्तीस करोड़ के इसके पास जो रिजर्व्स हो चुके हैं। और इसके बाद जो बोरोइंग यानी कि जो कर्जा है वो मात्र जो है एक सौ सात करोड़ का, जो कि इसके रिजर्व के हिसाब से बहुत ही कम है। और इसमें जो है हम इन्वेस्टर भी देख सकते हैं, जो कि इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न में नोट कीजिएगा। इसमें जो प्रमोटर के पास जो स्टेक है वो काफ़ी अच्छा है और इन्होंने जो है बढ़ाया भी है, जो कि आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। जहाँ इसके पास जो है कितना स्टेक था ये देख सकते हैं, सितंबर 2022 में 58.97% था प्रमोटर के पास, वहीं से इसने बढ़ा के 59.02% कर दिया है। और उसको बढ़ाते हुए देख सकते हैं आप जी देखिए आप 59.08, 59.10, 59.11 हो गया, वहाँ से अभी तक जो यही चल रहा है। यानी इसके पास जो स्टेक है वो काफ़ी अच्छा और बढ़ाती जा रही है। और इसमें जो एफ I का भी स्टेक है जो कि 2.66 है, जो कि इसने जो है पिछले क्वार्टर से काफ़ी बढ़ाया है। और इसमें डी I के पास भी स्टेक है जो कि 0.41% का है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और इसमें जो बाकी का बचा हुआ जो स्टेक है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं thirty seven point eighty two percent जो है वो पब्लिक के पास है। तो इसमें जो प्रमोटर भी बहुत ही अच्छे क्वांटिटी में बने हुए हैं और कंपनी का बिजनेस बहुत ही अच्छा है। अभी के टाइम हालांकि थोड़ा वैल्यूएशन वाइज जो थोड़ा महंगा जा चुका है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए की स्टॉक जो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है। तो यहाँ जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं इस कंपनी का नाम है, यहाँ पे देख सकते हैं HBL Power System Limited, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी है। डिफेंस सेक्टर में इसकी सबसे ज़्यादा डिमांड है, तो जो भी बंदा इसमें इन्वेस्टेड रहेगा उसकी जो वेल्थ है कई गुना तक बढ़ जाएगी। तो ये कंपनी जो इन्वेस्टमेंट के लिए जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहने वाली है अगर आप इसमें इन्वेस्टेड रहते हैं। तो ये जो दोनों कंपनियाँ मैंने बताई हैं बैटरी से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा अच्छी है दोनों इन्वेस्टमेंट के लिए। लेकिन ये मेरा किसी भी तरीके का कोई बाई सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप इसमें किसी भी तरीके का बाई सेल करना चाहते हैं तो अपनी खुद की रिसर्च जरूर कीजिएगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद ही कुछ इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। मैं कोई सेबी द्वारा रजिस्टर्ड इन्वेस्टर एडवाइजर नहीं हूँ और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर हिट करिएगा, ठीक है, ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे, और लाइक एंड कमेंट भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।